नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का। दोस्तों Bihar SI PT का आप सभी लोग का डेली बेस पे प्रैक्टिस सेट चलाया जा रहा है। तो आप सभी लोग का हर एक प्रैक्टिस सेट में 75 क्वेश्चन देखने को मिल रहा है डेली बेस पे। और आप सभी लोग का डेली करंट अफेयर भी अपलोड किया जा रहा है, जिसमें आपको करंट अफेयर में 20 क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। आपका दोपहर या फिर शाम को करंट अफेयर अपलोड किया जाता है, तो करंट अफेयर भी देखिएगा, क्योंकि आप सभी लोग का एग्जाम में 20 से 25 क्वेश्चन आपका करंट अफेयर रहने वाला है। मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है। करंट अफेयर को जो ज़्यादा सही करेगा वही मेरिट लिस्ट में आ पाएगा, क्योंकि इतिहास, भूगोल, राजनीति सभी लोग सही कर पाते हैं, लेकिन बहुत कम ही लोग होते हैं जो करंट अफेयर पे कमांड बना पा रहे होंगे। ठीक है, तो करंट अफेयर को अच्छे से देखिए। छः मंथ का, कम से कम छः मंथ का ऐसा करंट अफेयर आपके जुबान पे होना चाहिए कि कहीं से अगर छः महीने का पूछा जाए करंट अफेयर तो आपको तुरंत आंसर कर देना चाहिए। ठीक है, उसके बाद बारह महीना, फिर उसके बाद आपका अठारह महीना, तो इस तरीके से आपका करंट अफेयर तैयार होता है। ठीक है, तो चलिए आज का पहला प्रश्न क्या है देख लेते हैं। पहला प्रश्न है कि बौद्ध ग्रंथों का अध्ययन करने के लिए विजयवाड़ा में कौन सा चीनी, बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा जुआन जांग हो जाएगा। आंसर आपका बी उत्तर हो जाएगा। चीन से बौद्ध ग्रंथों को यानी ग्रंथों का अध्ययन करने के लिए अनेक विद्वान आए, जिसे सर्वप्रथम आने वाले व्यक्ति फाह्यान थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द लास्ट सफर नामक प्रसिद्ध पेंटिंग के कृतिकार कौन हैं? कम से कम आप 50 प्लस क्वेश्चन सही करिएगा तभी आप इस टेस्ट में पास हो पाएंगे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर दो का आंसर करिए। तो इसका आंसर हो जाएगा option B Leonardo da Vinci आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। मोनालिसा लियोनार्डो दा विंची याद रखिएगा। अगला प्रश्न है काला पैगोड़ा के नाम से प्रसिद्ध इमारत है। तो करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा, कोणार्क का सूर्य मंदिर हो जाएगा। देखिए कोणार्क का सूर्य मंदिर उड़ीसा राज्य के पुरी जिले में स्थित है, याद रखिएगा। ग्यारहवीं शताब्दी में गंगराज प्रथम नरसिंह देव ने इस मंदिर का निर्माण करवाया था। अगला प्रश्न है कि निर्वाचक सभा के चेयरमैन कौन थे? तो राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। संविधान सभा या फिर निर्वाचन सभा का प्रथम अधिवेशन 9 दिसंबर, याद रखिएगा 9 दिसंबर 1946 को संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में संपन्न हुआ था। अगला प्रश्न है कि बौद्ध धर्म की नींव डैश महान सच्चाइयों एवं डैश अंगीय पथ पर आधारित है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चार और आठ हो जाएगा। देखिए याद रखिएगा चार और आठ आपका यहाँ पे उत्तर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है कि अंत्योदय कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य क्या है?
तो इसका मुख्य उद्देश्य पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सर्वाधिक गरीबों का उन्नयन। याद रखिएगा, बी उत्तर हो जाएगा। अंत्योदय कार्यक्रम एक गांधीवादी कार्यक्रम है, ये पॉइंट आपको अच्छे से याद रखना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है घाटे की वित्त व्यवस्था का क्या अर्थ है, बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बजट घाटे की तरह होता है। जब कभी सरकार की आय उसके द्वारा किए जाने वाले व्यय से कम हो जाती है तो बजट में इस प्रकार के घाटे को पूरा करने के लिए जो व्यवस्था अपनाई जाती है उसे घाटे की वित्त व्यवस्था या फिर हीनार्थ प्रबंधन कहा जाता है। अब आते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न क्या है, क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा भगवान बुद्ध की चार महान सच्चाइयों में नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यदि इच्छाओं से छुटकारा नहीं मिलता है तो दुखों से निवारण हो सकता है, ये आपका नहीं है। देखिए, दुखों के निवारण इच्छाओं से छुटकारा मिलने पर ही हो सकता है। क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है कि अलंग नामक प्रसिद्ध सीप स्क्रैपिंग यार्ड कहाँ पर है? तो ये देखा जाए तो आपका गुजरात राज्य में स्थित है, आंसर आपका सी हो जाएगा। अलंग सीप स्क्रैपिंग गुजरात के भावनगर जिले में स्थित है, ये पॉइंट आपको याद रखना है। इसे जहाज़ों का कब्रगाह भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि मांडू की रानी रूपमती का संबंध किससे था? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, बाज बहादुर हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे बी उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। श्वेत पत्र क्या है बताइए, व्हाइट पेपर क्या है? तो ये देखा जाए तो सरकार के द्वारा जारी दस्तावेज जिसमें महत्वपूर्ण मुद्दों का विस्तृत विवरण होता है उसी को हम श्वेत पत्र या फिर व्हाइट पेपर कहते हैं। व्हाइट पेपर दो या दो से अधिक सरकारों का संयुक्त रिपोर्ट या फिर प्रकाशन है। श्वेत पत्र या फिर व्हाइट पेपर शब्द की जो शुरुआत है ब्रिटेन से हुआ था। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर बारह, कहता है पाटलिपुत्र नगर जिसकी नींव पर पटना की स्थापना हुई निम्न में से किस राजवंश की राजधानी थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा उपयुक्त सभी, यानी हर्यक वंश हो जाएगा, मौर्य वंश हो जाएगा और आपका सी गुप्त वंश हो जाएगा। बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय एवं जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में उल्लिखित सोलह महाजनपदों में मगध महाजनपद सर्वाधिक शक्तिशाली था। हर्यक वंश की स्थापना याद रखिएगा बिंबिसार ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का प्रथम समाचार पत्र क्या था? सभी को पता होगा कि भारत का प्रथम समाचार पत्र आपका बंगाल गजट है। वारेन हेस्टिंग के शासनकाल में 1780, याद रखिएगा 1780 में भारत का पहला समाचार पत्र द बंगाल गजट का प्रकाशन जेम्स ऑगस्टस हिक्की यानी जे के हिक्की द्वारा किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बंद अर्थव्यवस्था से आप क्या समझते हैं, बताइए। तो बंद अर्थव्यवस्था से देखा जाए तो आयात निर्यात बंद हो जाएगा। डी राइट आंसर सभी का हो जाता है। अगला प्रश्न है कि जैसे जैसे अर्थव्यवस्था विकसित होती है राष्ट्रीय आय में तृतीयक क्षेत्र का अंश पूछा जाता है। तो इसका आंसर हो जाता है तृतीयक जो अंश है आपका बढ़ जाता है, आंसर आपका ए हो जाएगा। जैसे जैसे अर्थव्यवस्था का विकास होता है राष्ट्रीय आय में तृतीयक क्षेत्र जैसे व्यापार, परिवहन, संचार, बैंकिंग, बीमा योगदान बढ़ता है। अगला प्रश्न है बांस है, बांस क्या है? तो बांस देखा जाए तो झाड़ी है, आंसर आपका बी हो जाएगा। बांस झाड़ी का उदाहरण है, यह बहुत तेजी से बढ़ता है। गन्ना बांस की जाति का पौधा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति पद के प्रत्याशी को कितने व्यक्तियों द्वारा प्रस्तावित किया जाना चाहिए? तो ये देखा जाए तो कम से कम 50 निर्वाचकों के द्वारा ये प्रस्तावित होना चाहिए, आंसर आपका ए हो जाएगा। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए निर्वाचक मंडल के 50 सदस्य प्रस्तावक तथा 50 सदस्य अनुमोदन होते हैं। इसका निर्वाचन समानुपाती एकल संक्रमणीय पद पद्धति के द्वारा होता है। अगला प्रश्न है कि संपत्ति के मौलिक अधिकार को कानूनी अधिकार बनाया जाने वाला संविधान संशोधन कौन सा है? ये इंपॉर्टेंट है, तो आपका आंसर सी हो जाएगा, चौवालीसवां संविधान संशोधन। देखिए चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से बाहर कर अनुच्छेद 300 ए में डाला गया है। अगला है क्वेश्चन नंबर 19 कहता है कि पिन का विस्तारित रूप क्या है, यानी पिन का फुल फॉर्म पूछा गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा option A postal index number हो जाएगा सभी लोगों का। भारत में पिन कोड की शुरुआत कब हुआ था, ये इंपॉर्टेंट है। 1972 में पिन कोड की शुरुआत की गई थी, ये आप याद रखिएगा। भारत में सबसे पहले डाक सेवा संचार सेवा कब हुआ था, तो 1837 में ये डाक सेवा शुरुआत किया गया था। पटना निम्न में से किन नदियों के बीच स्थित है? तो पटना के बारे में पूछा गया है, तो आंसर सभी लोग का सही आना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गंगा, सोन, पुनपुन। तो इस प्रकार से इसका आंसर ए हो जाएगा। पटना का क्षेत्रफल बत्तीस जीरो दो वर्ग किलोमीटर है। पटना की समुद्री तल से ऊंचाई देखा जाए तो तिरपन मीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा बिहार का राजकीय प्रतीक नहीं है, बताइएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा राजकीय नदी गंगा, ये आपका नहीं है, याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है 22 नंबर, इसको देखते हैं ये इसका आंसर क्या होगा कि निम्न में से कौन सा कथन असत्य है। तो इसका आंसर हो जाएगा एक दो तीन चार में कोई भी।
आ, कोई भी नहीं, यानी ये सभी सही है। देखते हैं, बिहार का राजकीय वृक्ष पीपल है, बिहार का राजकीय पुष्प गेंदा है, बिहार का राजकीय पशु बैल, बिहार का राजकीय पक्षी गौरैया है। अगला प्रश्न है कि खरीफ की फसल की बुआई कब की जाती है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो इसका उत्तर क्या होगा बताइए। तेईस का देखा जाए तो सही आंसर आपका जून जुलाई हो जाता है। जून जुलाई तक खरीफ की फसल की बुआई की जाती है और ऋतुओं ऋतुओं के आधार पर फसलें तीन प्रकार की होती है, रबी, खरीफ और जायद। अगला है कि स्फिंक्स किस प्राचीन सभ्यता से संबंधित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मिस्र की सभ्यता से ये आपका संबंधित रखता है। मिस्र की सभ्यता तीन हजार से सत्रह सौ पचास बीसी कांस्य युगीन सभ्यता नील नदी के किनारे पनपी। अगला है कि तीजन बाई निम्नलिखित में से किस लोक नृत्य की कलाकार हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा पंडवानी। पंडवानी आपका सही उत्तर हो जाएगा। पंडवानी छत्तीसगढ़ का एकल नृत्य यानी माफ कीजिएगा एकल नाट्य शैली है। पंडवानी का अर्थ होता है पंडवानी अर्थात पांडव कथा। अगला प्रश्न है कि पारसी नौ वर्ष दिवस कहलाता है। तो करेक्ट आंसर आपका नवरोज हो जाएगा। ए उत्तर आपका यहाँ पे 26 का हो जाएगा। फारसी यहाँ पे आ, देखा गया है उत्सव नवरोज को बलबन ने शुरू किया था। अगला प्रश्न है कि सबसे पुराना स्मारक कौन सा है? सबसे पुराना, चलिए बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा अजंता। सी आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र में औरंगाबाद के पास सह्याद्री पर्वतमाला में रॉक कट गुफाओं की एक श्रृंखला है। इसमें कुल उनतीस गुफाएं हैं। ये सभी बौद्ध गुफाएं हैं। अगला प्रश्न है कि कलिंग युद्ध में कौन सर्वाधिक प्रभावित हुआ था? तो कलिंग युद्ध में पूछा गया है तो आंसर आपका अशोक हो जाएगा। बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खजुराहो के मंदिर डैश वंश के राजाओं ने बनवाए। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चंदेल आपका यहाँ पे सही उत्तर हो जाता है। खजुराहो का मंदिर चोल शासकों के समय 950 से 1050 ईस्वी के बीच मध्य बनवाया गया था। इस मंदिरों के कंदरिया महादेव मंदिर सर्वप्रथम सर्वप्रमुख है। अगला है कि इस्लाम धर्म को सबसे पहले भारत कौन लाया है? तो इस्लाम धर्म को सबसे पहले मोहम्मद बिन कासिम लाया है। आंसर आपका डी उत्तर हो जाएगा। इसने अरबों की सहायता से सिंध पर 712 एडी में विजय भी पाई थी। अगला है कि कुतुब शाही वंश ने डैश पर शासन किया था, यानी कब किस पे शासक किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा गोलकुंडा। आंसर आपका यहाँ पे सी उत्तर हो जाएगा। बीजापुर आदिल शाही वंश, अहमदनगर निजाम शाही, बरार इम, इमाद शाही हो जाएगा।
अगला है कि अंग्रेजों के विरुद्ध युद्ध करते हुए कौन मारा गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए टीपू सुल्तान। टीपू सुल्तान अंग्रेजों के विरुद्ध युद्ध करते हुए मारा गया था। टीपू सुल्तान हैदर अली का बेटा था। इसने अपनी राजधानी श्रीरंगपट्टनम में स्वतंत्रता का वृक्ष लगवाया तथा जैकोबिन क्लब का सदस्य भी बना था। अगला प्रश्न है कि अमेरिका के किस राष्ट्रपति ने दास प्रथा को समाप्त किया? तो इसका आंसर हो जाएगा अब्राहम लिंकन हो जाएगा। जॉर्ज वाशिंगटन अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति भी हैं, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर चौंतीस कहता है कि हाल ही में किस प्रसिद्ध आलोचक एवं साहित्यकार का तिरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा खगेंद्र ठाकुर, उत्तर आपका यहाँ पे हो जाता है। दिन और रात के छोटे बड़े होने का क्या कारण है? तो इसका कारण यही है कि पृथ्वी का झुका हुआ होना। बी आपका यहाँ पे उत्तर 35 का हो जाएगा। पृथ्वी अपने अक्ष पर पश्चिम से पूरब की ओर लगभग 24 घंटे में एक पूरा चक्कर लगा या फिर एक चक्कर पूरा करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में रायसीना डायलॉग का पांचवा संस्करण किस शहर में आयोजित किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी दिल्ली। किस राज्य में सबसे अधिक मात्रा में रबर का उत्पादन होता है? चलिए बताइए। तो रबर का उत्पादन देखा जाए तो आपका केरल राज्य में होता है, आंसर आपका डी हो जाएगा। अगर चाय पूछा जाए तो असम मारिएगा, कॉफ़ी कहवा पूछा जाए तो कर्नाटक, अगर अदरक पूछा जाए तो आप क्या मारेंगे? तमिलनाडु मारिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि भूकंप सर्वाधिक किस क्षेत्र में आते हैं? भूकंप सर्वाधिक तो देखा जाए तो पूर्वी एशिया में सबसे ज़्यादा आते हैं। भारत को तीन भूकंप क्षेत्र में विभाजित किया गया है, हिमालय क्षेत्र, गंगा सिंधु का मैदान एवं प्रायद्वीपीय भारत हो जाएगा। अगला है कि भारत सरकार ने हाल ही में किस धातु के आभूषण पर आगामी वर्ष से होलमार्क अनिवार्य करने की घोषणा की है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चांदी। चांदी राइट आंसर आप सभी लोग का हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अरावली। अरावली भारत की सबसे पुरानी या फिर प्राचीन पर्वत श्रृंखला मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौलिक अधिकारों की सुरक्षा करना भारत के किस न्यायालय की विशेष जिम्मेदारी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय को प्रदान की गई है।
भारत की सर्वाधिक राष्ट्रीय आय किससे होती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी उद्योग हो जाएगा। बी राइट आंसर सभी का यहाँ पे हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने अपने नए संस्करण में एक हज़ार से अधिक नए शब्दों को शामिल किया है, इनमें से कितने भारतीय अंग्रेजी शब्द शामिल हैं? तो इनमें से देखा जाए तो तीन सौ चौरासी आपका यहाँ पे हो जाएगा। इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके पर मुख्य अतिथि के रूप में राष्ट्रपति जेयर मोसियस बोल्सोनारो भारत दौरे पर आए, वे किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी ब्राजील। निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार नहीं है? बताइए, ये इंपॉर्टेंट है। मूल अधिकार नहीं है क्या? इसका आंसर आप क्या करेंगे? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हड़ताल करने का अधिकार, ये आपका मूल अधिकार नहीं है। ये पॉइंट आपको याद रखना पड़ेगा। लोकसभा में सीटों की अधिकतम संख्या क्या है? तो सही आंसर आपका यहाँ पे 46 का देखा जाए तो पाँच सौ बावन हो जाएगा। ए आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। वर्तमान में लोकसभा में सदस्य 545 है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन लोकसभा की पहली महिला स्पीकर थी? सभी को पता होगा, आंसर आपका देखा जाए तो ए हो जाएगा मीरा कुमार। क्या हो जाएगा? ए उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। और लोकसभा की दूसरी महिला speaker Sumitra Mahajan. Next question है कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की उम्र क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पैंसठ साल आपका यहाँ पे उत्तर हो जाता है। अमेरिका ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल द्वारा विकसित लोकप्रिय वातावरण सुरक्षित इमारत प्रमाणीकरण कार्यक्रम को क्या कहा जाता है? तो इसको जो कहा जाता है ऊर्जा और पर्यावरण डिजाइन में नेतृत्व कहा जाता है। आंसर आपका बी उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ यानी विश्व वन्य जीव जीवन कोष के प्रतीक में निम्नलिखित में से कौन सा जानवर है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी पांडा। पांडा आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। अगर इसका स्थापना पूछा जाए तो आप उन्नीस सौ इकसठ मारिएगा, उन्नीस सौ इकसठ में इसका स्थापना किया गया था। सभी अल्कोहलीय पेयों में कौन सा अल्कोहल पाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा इथाइल हो जाएगा। आंसर आपका इक्यावन का सी उत्तर हो जाएगा। इथाइल अल्कोहल का नाम एथेनॉल भी है। अगला है कि सामान्य तापमान में कौन सा पदार्थ द्रव्य के रूप में रहता है?
तो इसका सही आंसर बावन का देखा जाए तो मरकरी हो जाएगा, आंसर आपका बावन का डी हो जाएगा। पारा को क्विक सिल्वर भी कहा जाता है, यह एक द्रव्य के रूप में रहने वाला धातु होता है। कौन सा तत्व सर्वाधिक रासायनिक यौगिक बनाता है बताइए? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कार्बन। कार्बन आपका तिरपन का हो जाएगा। कार्बन के परमाणु अपने अन्य परमाणुओं से जुड़कर श्रृंखला बनाने की प्रवृत्ति रखते हैं। अगला है कि इंसुलिन डैश से स्रावित होता है, इंसुलिन, तो इसका आंसर आपका अग्न्याशय हो जाएगा, सी उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर पचपन कहता है कि वृक्ष का कौन सा भाग उसे पोषण आहार नहीं प्रदान करता है? तो करेक्ट आंसर आपका डी हो जाएगा, फूल। फूलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो एंथोलॉजी कहा जाता है। पुष्प पौधों का जनन अंग होता है। शर्करा में क्या पाया जाता है बताइए? शर्करा में, शर्करा में देखा जाए तो आपका आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर देखा जाए तो आपका कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन हो जाएगा। बी आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा। रिक्टर पैमाना क्या मापने के लिए काम आता है? सभी को पता है रिएक्टर देखा जाए तो आप सभी लोग का भूकंप की प्रबलता या फिर तीव्रता होता है, आंसर आपका सी हो जाएगा। रिएक्टर पैमाना एक गणितीय मापक है जिसकी जीरो से नौ तक की इकाई होती है। भोजन में विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग उत्पन्न होता है? तो विटामिन डी से कौन सा होता है? तो सूखा रोग हो जाएगा, ए आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। विटामिन बी वन से बेरी बेरी, विटामिन सी से स्कर्वी और विटामिन ए से आपका रतौंधी हो जाएगा। किस खाद में सबसे अधिक नाइट्रोजन होता है? तो सबसे अधिक नाइट्रोजन देखा जाए तो यूरिया हो जाएगा, आंसर आपका बी हो जाएगा। यूरिया कई रंगहीन, गंधहीन, सफ़ेद ठोस पदार्थ होता है। अगला है कि मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो सबसे बड़ी ग्रंथि देखा जाए तो आपका यकृत हो जाएगा, आंसर आपका बी हो जाएगा। करीबन इसका देखा जाए तो डेढ़ से दो किलोग्राम इसका वजन होता है। मानव शरीर का सबसे बड़ा अंतःस्रावी ग्रंथि आपका थायराइड होता है। बिजली के बल्ब का तार डैश से बना होता है, यानी किस से बना होता है बिजली के बल्ब का तार? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, टंगस्टन से बना होता है। टंगस्टन को वोल्फ्राम भी कहते हैं। इसका संकेतक देखा जाए तो आपका डब्लू होता है। बॉक्साइड डैश का अयस्क है, यानी किसका बॉक्साइड अयस्क है? तो ये देखा जाए तो एल्यूमिनियम का है, आंसर आपका सी हो जाएगा। बॉक्साइड में एल्यूमिनियम की जो मात्रा होती है पचपन से पैंसठ प्रतिशत तक होती है। विश्व में बॉक्साइट के प्रमुख उत्पादन देश देखा जाए तो ऑस्ट्रेलिया, चीन, ब्राजील और आपका जमैका हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि 15 डिग्री सेंटीग्रेड का ताप कितने डिग्री फ़ारेनहाइट होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 41 फ़ारेनहाइट आपका यहाँ पे हो जाएगा। एक हॉर्स पावर कितने वाट का होता है? सभी को पता है कि एक हॉर्स पावर देखा जाए तो आपका उत्तर हो जाएगा सात सौ पैंतालीस यहाँ पे दिया गया है, तो आंसर आपका यहाँ पे सात सौ छियालीस, सात सौ पैंतालीस कुछ इस तरीके से आपका यहाँ पे सात सौ छियालीस भी होता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है कि किस प्राणी में उदर तथा वृक्ष के बीच डायाफ्राम होगा या फिर होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा वेल, डी आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। वेल एक प्रकार की मछली है जिसकी कई प्रजातियां हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है कि मनुष्य में बीमारी का कारण कौन बन सकता है? बताइए, इसका आंसर आपका क्या होगा? इसका आंसर आपका हिस्टो सॉरी सिस्टोपस हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे छाछठ का देखा जाए, माफ़ कीजिएगा, छाछठ का आंसर आपका बी हो जाएगा, राइजोपस। छाछठ का आपका राइजोपस हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इसमें कहता है कि 120 वोल्ट और 60 वाट की विद्युत बल्ब में बहने वाली धारा कौन सी होगी या फिर कितनी होगी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 0.5 एम्पियर आपका यहाँ पे हो जाता है। स्थिर आयतन आ, गैस मापी कार्य करता है किस पर, यानी किस नियम पर यह कार्य करता है? तो देखा जाए तो इसका उत्तर हो जाएगा चार्ल्स के नियम पर यह कार्य करता है। अगला है कि कौन सा रोग वाय, वायरस है, बताइए। तो इसमें आपका इन्फ्लुएंजा हो जाएगा, आंसर आपका डी हो जाएगा। डिप्थीरिया, टाइफाइड, हैजा जीवाणु से होने वाला रोग होता है। कौन सा लवण हृदय गति को नियंत्रित करने में सहायक होता है? बताइएगा, इसका आंसर होगा पोटेशियम आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पोटेशियम 71 का उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। पोटेशियम हृदय गति को नियंत्रित करने में सहायक होता है। सोडियम तंत्रिका तंतु में आवेग के मैसेज को सभी अंगों में पहुंचाता है। कौन सा लवण पानी में स्थायी कठोरता का कारण बनता है? तो इसका सही आंसर बहत्तर का देखा जाए तो आपका M G C L two हो जाएगा, डी उत्तर हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन खो देने की सर्वाधिक प्रकृति किस तत्व में होती है? तो ये आपका होता है एफ आर। सोडियम एसीटेट का जलीय विघटन कैसा होता है? तो करेक्ट आंसर आपका क्षारीय हो जाएगा, बी उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। माइटोकॉन्ड्रिया कहाँ नहीं पाए जाते हैं? तो माइटोकॉन्ड्रिया देखा जाए तो मनुष्य की लाल रक्त कोशिका में हो जाएगा, लाल रक्त कोशिका में हो जाएगा, नहीं पाए जाते हैं। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स आप सभी लोग का 75 क्वेश्चन समाप्त होता है। अब आप बताइएगा कि इन 75 में से आपने क्या 50 क्वेश्चन भी सही कर लिया है? अगर नहीं किया है तो और तैयारी कीजिए, बेहतर कीजिए।
दिन पे दिन आपका प्रोग्रेस होना चाहिए, डाउन नहीं होना है, ठीक है। करंट अफेयर आपका 20 क्वेश्चन मिल रहा है तो कोशिश कीजिए कि 15 से 20 क्वेश्चन यहाँ पर भी सही करें, ठीक है, तभी आपका स्कोर बढ़ेगा। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में।